हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। आप सभी का हमारे इस YouTube channel Bindass Guruji में बहुत बहुत स्वागत है। दूध पीते समय दूध में डाल लें ये चीज़, शरीर ऐसा बन जाएगा कि देखकर चौंक जाएंगे सब। कैसा बन जाएगा ये जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से, और कौन सी चीज़ को मिलाना है। दोस्तों वीडियो को अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्त हो सके, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दूध पीने से हमारे शरीर को आवश्यक पोषक तत्व मिल जाते हैं, इसीलिए दूध को संपूर्ण आहार भी माना जाता है। दूध पीने से शरीर की कमजोरी भी खत्म होती है और दुबले पतले शरीर का वजन तेजी से बढ़ता है। लेकिन आजकल लोगों को शरीर ताकतवर बनाने के लिए दवाइयों पर पैसा खर्च करना पड़ रहा है, क्योंकि उन्हें इसके बारे में पता नहीं है। आज हम आपको एक ऐसा ही घरेलू नुस्खा बताएंगे जिससे आपका शरीर मजबूत और ताकतवर बन जाएगा। इस नुस्खे से अनेक लोगों को फायदा भी हुआ है। आइए जानते हैं इसके बारे में। दूध पीते समय दूध में आपको एक चीज़ डालनी होगी और उसके बाद में दूध को पीना होगा। इस नुस्खे के लिए हमें doodh or badam की ज़रूरत पड़ेगी। doodh or badam कैल्शियम, प्रोटीन और पोटेशियम और आदि पोषक तत्वों तथा मिनरल्स से भरपूर होता है, जो शरीर को ताकतवर बनाते हैं और शरीर की कमजोरी को जड़ से ख़त्म करते हैं। इसका इस्तेमाल किस प्रकार से करना है आइए जानते हैं। इस नुस्खे को बनाने के लिए एक गिलास गर्म दूध लें। इस गर्म दूध में तीन चम्मच पिसा हुआ बादाम और एक चुटकी केसर डाल दें। इसके बाद इनको अच्छे से मिलाकर इसे पी जाएं। लगातार एक महीने तक इस उपाय को करने से आपको खुद फर्क महसूस होने लगेगा। आपके शरीर में गजब की ताकत आ जाएगी और शरीर मजबूत बन जाएगा। लेकिन ध्यान रखें कि आप इस नुस्खे का लगातार एक महीने तक ज़रूर सेवन करें। अगर आप बीच में ही इसका सेवन बंद कर देंगे तो आपके शरीर को फ़ायदा नहीं मिलेगा। आशा करते हैं आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। आप इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे इस YouTube channel Bindass Guruji को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर क्लिक कर लें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।